मैं से मैं मौझूद हूँ अलिराजपूर के चांदपूर के एक राहत केम्प में इस केम्प में प्रवासी मजदूरों को रोका जाता है रखा जाता है उनको खाने पीने के सुविधाएं दी जाती है और उसके बाद जब उनका वहान आता है उनको रवाना किया जाता है मेरे प्लब्द कराई है रीवा सतना सीधी वाले जो लोग हैं जो लंबी दूरी पर जाते हैं तो उनको साथ में मतलब सफर के लिए ड्राय नाश्ता जैसे सेव परमल वगेरा और तर्बूस भी कलेक्टर मेंडम के निदेश अनुसार दिये जाते हैं ताकि वो रास्ते में भी उन कि फिप्टी लोग हो गए देन हम उनको भेज देते हैं तो मैक्जीमम जो दिन रहते हैं वो जादा से जादा 48 और कम से कम में यह होता है कि 5-6 गंटे में भी हो जाता है डिपैंड करता है कि लोग कितने आ गए हैं इस केंप में जो खाने के हम बात करें तो क्या स्यूदिय होता है मॉर्निंग में सुबह चाय और नाष्टे में पोहा दिया जाता है देन फिर देड़ बजे जो है इनको लंच का टाइम रहता है लंच और उसके वाद शाम को साथ बजे फिर डिनर साथ के बाद डिनर दिया जाता है इन लोगों को उस रहाद केम में जो दिया जाता वो तैसिलदार मेडम ने बता आप जो यात्री यहां ठहरें उनसे बात करेंगे। के नाम है आपका? मेरा दालता है, यूपी लाब असराने वाला हूँ, यहां पे खाना बढ़िया मिला है, हर एक जगह से बढ़िया मिला है, सुबह में खिचडी मिला है अच्छा तरा से, फिर दुपार में भी सबजी पूरी मिला है, साम को भी मिलता है, तीन टम भी भोजन मिलता है, पानी का लेकिन यहां अच्छा हुआ है तो आप कितने दिन से यहां पे हैं तीसरा दिने साहब लेकिन कोई कमी अभी नहीं आए लेकिन हम यहीं उमीद करेंगे आप लोग हमको पहुचा यह यूपी लाबाद लेकिन आपके ECM नहीं तक रोक रखा आपको आपको लेकिन आप लोग चोहत्तर आदमी हो गहें चीहत्तर आदमी यूपी लाबाद के वो लोग भी अगर चाह लेंगे तो एक बस यहां से दो बस चली जाएंगे हम लोग साइकल साह हैं दादरंगर हो भी लिसे तो अपने यूपी के इन लेबर्स को सुना जो फसे हुए हैं संतुष्ट हैं यहा झाल